हेलो फ्रेंड, आपका new work silai binai में स्वागत है। हम इस वीडियो में बताएँगे niche ka dhaga khrab aane का चार कारण। तो चलिए जानिए कौन सा चार कारण है कि niche ka dhaga खराब आता है और जल्दी सही नहीं होता है। तो इस वीडियो में सही करके आपको दिखाएँगे। तो पहले जो है आपको सिलाई करके दिखा दे रहे हैं मेरा सिलाई मशीन का कैसा धागा आ रहा है। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आपको सिलाई करके दिखा दे रहे हैं कि कैसा सिलाई हो रहा है। तो आप देख सकते हैं जो ऊपर का धागा है बिल्कुल सही है और नीचे का देखिए इस तरह से धागा आया है खराब। तो इसको कैसे सही करेंगे? तो इसको तो पहले आपको क्या करना है कि टेंसिल को जब धागा लूज निकलता है यहाँ से तो ख़राब आता है, तो पहले आपको टाइट करके देख लेना है कि सही आ रहा है कि नहीं। तो इसको टाइट करेंगे और उसके बाद फिर सिलाई करेंगे। तो ये कारण ये है धागा खराब आने का, जब आपको यहाँ से धागा लूज निकलेगा तो आपका धागा ख़राब आएगा। तो इसको टाइट कर लिए हैं और उसके बाद आप सिलाई करके देखेंगे कि सही हुआ कि नहीं हुआ। तो आप देख सकते हैं पूरी तरह से सही नहीं हुआ है, इस तरह से धागा निकल रहा है। देखिए थोड़ा दूर ऐसा निकला है, फिर ख़राब धागा आया है। तो आपको यहाँ पर फिर से चेक करना होगा, जो यहाँ पर बीच में जो जहाँ से धागा निकलता है, अभी भी धागा देखिए लूज है और रुक रुक के निकल रहा है। तो इसमें धागा फंस जाएगा, जो धागा का रेशा रहता है तो वो भी धागा खराब आने का एक कारण हो सकता है। इसको जो है आपको खोलना है। तो आप देख सकते हैं इतना इसमें का धागा में का रेशा था। जब यहाँ से टेंसिल टाइट हो जाता है तो क्या होता है कि धागा का जो रेशा है निकल के इसी में रह जाता है, उसके वजह से सिलाई ख़राब आता है। तो ये दूसरा कारण था सिलाई ख़राब आने का। तो इसको फिर से वापस लगा लेंगे, इसमें अब कुछ नहीं है, ऐसे ही धागा लगा है। और आपको यहाँ पर मशीन का तेल एक बूंद डाल देना है, जैसे कि यहाँ से जो धागा है अच्छा से आएगा। और उसके बाद आपको खींच के देख लेना है कि यहाँ से ज़्यादा लूज भी नहीं, ज़्यादा टाइट भी नहीं, नॉर्मल धागा आना चाहिए। तो आपको ये चेक करना है और उसके बाद सिलाई करना है। तो फिर से हम सिलाई लगाएंगे और देखेंगे कि कैसा सिलाई हो रहा है। तो फिर जो है हम तीसरा सिलाई यहीं पर लगा रहे हैं और देखेंगे।
तो देखिए तीसरा सिलाई लगाए हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा धागा जो है ख़राब आया है। आपको पास से देखिए। तो अब जो है आपको नीचे बोबिन केस में चेक करना है, बोबिन केस से जो धागा है कैसा निकल रहा है। तो ये भी कारण हो सकता है, यदि आपका ऊपर का धागा टाइट होगा, नीचे का धागा लूज होगा, तो दोनों धागा सेम रहना चाहिए, जैसे कि एक बराबर निकलना चाहिए, ज़्यादा टाइट भी नहीं, ज़्यादा लूज भी नहीं। तो आपको इसको भी चेक करके लगा लेना है और फिर वापस सिलाई करना है। जैसे कि इसका भी धागा जितना यहाँ से निकल रहा है वैसे ही इसको भी निकलना है। तो ये तीसरा कारण है धागा खराब आने का। तो इसको चेक कर लिए हैं और थोड़ा सा इसको और लूज करके और देख लेंगे, नॉर्मल कर लेंगे, दोनों एक बराबर रहना चाहिए धागा। और उसके बाद फिर सिलाई करके आपको दिखाएंगे कैसा सिलाई हो रहा है। तो आप देख सकते हैं हम चौथा सिलाई लगाए हैं। ये जो सिलाई है ऊपर से सही है और ये जो सिलाई है नीचे से भी सही है। आपको पास से दिखा दे रहे हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं सिलाई बिल्कुल सही है। तो यही तीन से चार कारण है नीचे का सिलाई खराब आने का। और आपको ये कारण लास्ट में बता दे रहे हैं कि आपको यहाँ से धागा बिल्कुल लूज निकलेगा तो आपका जो सिलाई है दाना दाना जैसा देगा। तो आपको यहीं से सारा प्रॉब्लम आता है टेंसिल के यहाँ से। तो आपको यहाँ पर चेक करके और सही कर लेना है नीचे का सिलाई। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.